आपको कंजम्पशन फंक्शन दिया हुआ है 200 प्लस 0.8 वाई। आपको निकालना है एमपीसी, एमपीएस। आपको बताना है कि क्या सेव होगा आपका सेविंग फंक्शन। आपको बताना है कि अगर इनकम 3000 या इनकम 5000 है तो उन दोनों केसेस में कंजम्पशन कितना होगा। और फाइनली आपको बताना है कि break even level of income क्या होगी। याद रखिएगा बच्चों, आपको गिवन है केवल कंजम्पशन फंक्शन जो कि है 200 प्लस 0.8 वाई। ठीक है बच्चों, तो आइए इन सब चीज़ों के आंसर निकालते हैं। तो बच्चों ये जो कंजम्पशन फंक्शन है इसको रीड किया जाता है autonomous consumption plus MPC into Y. तो यानी ये जो 0.8 है वो आपका एमपीसी ही है जो कि 0.8 है। ठीक है बच्चों, रही बात एमपीएस की, तो एमपीएस आपका हो जाएगा 1 माइनस एमपीसी यानी कि 1 माइनस 0.8 यानी कि 0.2। अब रही बात सेविंग फंक्शन की, तो सेविंग फंक्शन होता है माइनस सी बार यानी negative of autonomous consumption plus 1 minus B यानी एमपीएस इंटू वाई। तो माइनस सी बार का मतलब माइनस टू हंड्रेड, क्योंकि ऑटोनोमस कंजम्पशन 200 है उसका नेगेटिव हो गया माइनस टू हंड्रेड, यानी कि saving at zero level of income. याद रखिए बच्चों, जीरो लेवल ऑफ इनकम पे जो सेविंग होती है वो हमेशा ऑटोनोमस कंजम्पशन का नेगेटिव होती है। 1 माइनस बी यानी एमपीएस जो कि है 0.2 और वाई ये रहा आपका। तो ये हो गया आपका सेविंग फंक्शन, ये हो गया थर्ड पार्ट का आंसर। अब बात करते हैं फोर्थ पार्ट के आंसर की। फोर्थ पार्ट में आपसे कहा गया था कि अगर इनकम 3000 है तो आपका कंजम्पशन कितना होगा। तो C is equal to 200 plus 0.8 into 3000। 3000 into 0.8 होता है 2400 और प्लस 200, तो उस केस में कंजम्पशन आ जाएगा 2600। अगर इनकम 5000 है तो 200 प्लस 0.8 इंटू 5000, 5000 इंटू 0.8 होता है बच्चों 4000 प्लस 200, तो ये आ जाएगा 4200। तो हमने ये भी पता कर लिया कि जब इनकम 3000 है और जब इनकम पाँच हज़ार है तो कंजम्पशन कितना होगा। अब फाइनली आ जाते हैं break even level of income पर। अब पता करते हैं वो कितना होगा। तो बच्चों break even level of income वो होती है जहां पर सी और वाई आपस में इक्वल होते हैं।
सी आपको दे रखा है 200 प्लस 0.8 y और इसको इक्वल रख दीजिए y। याद रखिएगा बच्चों, केवल ब्रेक इवन लेवल पे ही कंजम्पशन और इनकम इक्वल होते हैं, अदरवाइज या तो कंजम्पशन बड़ा होगा ब्रेक इवन पॉइंट से पहले या फिर इनकम बड़ी होगी after the break even point. तो ये हो जाएगा 200 प्लस 0.8 वाई को वहाँ ले जाइएगा तो 200 is equal to 0.2 Y, क्योंकि y में से जब आप 0.8 वाई माइनस करेंगे तो ये 0.2 वाई आ जाएगा। This is y, ध्यान रखिएगा बच्चों। और अगर आपको y ढूंढना है तो 200 को 0.2 से डिवाइड कर दीजिए, आपका y आ जाएगा, जो कि ये आ जाएगा आपका 1000। तो आपका break even level of income है 1000। अब 1000 इंटू पॉइंट एट करेंगे तो 800 और 800 प्लस 200 1000। देखिए इससे चेक भी हो रहा है कि कंजम्पशन और इनकम दोनों बराबर होते हैं at the break even level of income. Clear बच्चों? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इसको आप ढंग से समझ लेंगे तो आप दूसरे न्यूमेरिकल्स भी ढंग से कर पाएंगे। तो इसको ज़रूर ढंग से करिए बच्चों और समझ में आ जाएगा तो आप बहुत सारे क्वेश्चन जो है इससे जुड़े हुए आप कर पाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको अच्छे से समझ में आया, तो आप इसको और लोगों के साथ भी शेयर करिए बच्चों, ताकि मुझे भी ये फर्दर एनकरेजमेंट मिले कि मैं और अच्छे अच्छे वीडियोस आपको आपके लिए बना सकूं। और आपका जो कमिंग सेवनटीन मार्च को जो एग्ज़ाम है इकोनॉमिक्स का, उसमें आपको भी हेल्प मिले। ठीक है बच्चों, thank you. बच्चों आपको नेशनल इनकम दे रखा है 50 करोड़, सेविंग दे रखी है 5 करोड़ और आपसे कहा गया एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम निकालिए। उसके बाद क्वेश्चन में एक और चीज कही गई है कि अगर इनकम बढ़कर 60 करोड़ हो जाए और सेविंग बढ़कर 9 करोड़ हो जाए तो उस केस में एपीसी क्या होगा और एमपीएस क्या होगा। ठीक है बच्चों, तो आइए बच्चों आ, देखते हैं सॉल्यूशन को कैसे किया जाएगा। इनकम और सेविंग की हेल्प से हम कंजम्पशन को निकाल सकते हैं। कंजम्पशन का फॉर्मूला होता है इनकम माइनस सेविंग्स। इनकम है 50, सेविंग है 5, तो कंजम्पशन आ गया 45। अब रही बात एपीसी निकालने की, तो एपीसी का फॉर्मूला होगा बच्चों सी अपॉन वाई। सी की जगह 45 लिखिए, वाई की जगह 50 लिखिए, तो ये आ जाएगा 0.90। अब इन्होंने दूसरे पार्ट में कहा था कि इनकम जो है वो बढ़कर 50 से 60 हो गई, तो आपका चेंज इन इनकम आ जाएगा 60 माइनस 50। याद रखिएगा सब चीज़ करोड़ में है तो ये करोड़ में निकल आएगा, लेकिन एपीसी करोड़ में नहीं है। एपीसी एक सिंपल रेशियो होता है, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है। ठीक है, और सेविंग बढ़कर नौ हो गई थी तो डेल्टा एस हो जाएगा आपका nine minus five that is four crore. तो आपका एम पी एस की बात की जाए तो जिसका फॉर्मूला होता है delta S upon delta Y, four upon ten यानी कि ज़ीरो पॉइंट फोर। अब आप M C, M P C निकालना चाहते हैं तो एम पी सी हो जाएगा वन माइनस एम पी एस यानी कि वन माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर यानी कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स। और अगर एम पी सी निकालना है तो पहले डेल्टा सी निकाल लीजिए, तो डेल्टा वाई जो कि टेन था माइनस डेल्टा एस जो कि फोर था, तो ये आ जाएगा सिक्स। अब हम एम पी सी ऐसे भी निकाल सकते हैं उसका अपना फॉर्मूला यूज़ करके, delta C upon delta Y. ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगा सिक्स अपॉन टेन यानी कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स। क्लियर बच्चों? तो ये हो गया आपका क्वेश्चन का सॉल्यूशन। ठीक है बच्चों, क्लियर होगी बात, क्वेश्चन हो गया कंप्लीट।